एक गांव के छोटे से जगह में एक बुद्धिमान ऋषि रहता था, जिसका नाम सिद्धार्थ था। उसने अपने पूर्वजों से सुना था कि आत्मा का पुनर्जन्म होता है। एक दिन गांव के लोग उसके पास आए और पूछने लगे, मरने के बाद आत्मा कहाँ जाती है? सिद्धार्थ ने मुस्कुराकर उन्हें एक कहानी सुनाई। पुरानी दुनिया में एक पवित्र नदी थी, जिसका पानी हर एक जीव को पवित्र कर देता था। एक दिन एक सुंदर परियों की समूह नदी के किनारे आई और पानी में अपना अस्तित्व खो दिया। उसकी आत्मा ने समूह को छोड़ा और उसकी यात्रा नदी की धारा में शुरू हो गई। फिर एक दिन पानी के नीचे से एक प्यारा सा कमल खिला और परियों की आत्मा उसमें प्रवेश की। इस तरह परियों की आत्मा नदी से कमल तक और फिर कमल से एक सुंदर पंख वाले परिंदों तक पहुंचती रही। हर एक स्थिति में नए अनुभवों को प्राप्त करती रही। गांव के लोगों ने इस कहानी को सुना और अपने अलग-अलग विश्वासों को समझा। कुछ ने पुनर्जन्म का विश्वास किया, कुछ ने स्वर्ग और नरक का, और कुछ ने आत्मा की अमरता को अपनाया। सिद्धार्थ ने उन्हें समझाया कि आत्मा का सफर अनंत है, जैसे एक नदी का पानी का सफर, और हर किसी के लिए अलग होता है, उसके कर्मों और विश्वासों के अनुसार। गांव के लोगों ने इस कहानी को सुनकर आत्मा के अनंत सफर की गहराई को समझा। कुछ लोग यह मानते थे कि आत्मा का नया जन्म लेना उसके पूर्व कर्मों का नतीजा है, जबकि कुछ लोग इसे सिर्फ एक धार्मिक अविश्वास मानते थे। सिद्धार्थ ने गांव के लोगों को समझाया कि आत्मा का पुनर्जन्म और इसकी यात्रा भी व्यक्ति के अद्वितीय विश्वासों और आचरणों पर निर्भर करती है। वह कहा कि सच्ची ज्ञान के लिए हमें अपनी आत्मा के अंतर्दृष्टि को जागरूक करने की आवश्यकता है और सच्ची आत्मा की शांति को प्राप्त करने के लिए हमें ध्यानाभ्यास और साधना करनी चाहिए। गांव के लोग ध्यान से सुने और सिद्धार्थ के वचनों से प्रेरित होकर अपने जीवन की दिशा को सुधारने का संकल्प किया। इस कहानी ने उन्हें आत्मा के अमूल्यता के प्रति समझ और समर्पण की भावना से प्रेरित किया।